हेलो फ्रेंड्स, neet UG 2024 के रिजल्ट को लेकर एक नई न्यूज़ सामने आ रही है। NTA क्लैरिफिकेशन दे रहा है neet ug 2024 के रिजल्ट में इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे हुई, कैसे हो सकती है इतनी बड़ी गलती, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जाम है और इसके अंदर बिगेस्ट मिस्टेक हुई है। क्या बिगेस्ट मिस्टेक हुई है, NTA जो है इसके ऊपर क्या बोल रहा है, ये आज पूरा मामला मैं आपको साफ करने वाली हूँ। तो गाइज neet ug 2024 का रिजल्ट आप देख चुके होंगे और रिजल्ट के अंदर 66 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनने ऑल इंडिया रैंक 1 लिया है। इसका मतलब 720 आउट ऑफ 720 मार्क्स लिए हैं। चलो कोई बात नहीं, स्टूडेंट्स हो सकता है मेहनती हो, आ जाए। वैसे पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, पॉइंट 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 में आप बोलेंगे 1% पॉसिबिलिटी होगी, वो भी पॉइंट्स में मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो बहुत ही कम पॉसिबिलिटी है कि ऐसा हो जाए कि इतने कैंडिडेट्स के फुल आउट ऑफ फुल मार्क्स आ जाए, पर चलो ठीक है, हमने मान लिया। क्या ये पॉसिबल है कि 720 में से 719 मार्क्स आ जाए? तो देखिए मैं दे-, दिखाती हूँ, उसके बाद मैं बताती हूँ NTA ने क्लैरिफिकेशन क्या दिया है। ये गाइस मैंने एक, अ, बच्ची का जो है, अ, ओपन किया है आप लोगों के सामने। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं मार्क्स, टोटल मार्क्स जो है 720 में से कितने मार्क्स ऑब्टेन किए इनने, 719, 719 नंबर इनको मिले हैं। तो क्या पॉसिबिलिटी है 719 नंबर? बताइए किस मैथमेटिकल फॉर्मूले से, किस लो-, कौन सा लॉजिक इसके अंदर लगेगा, कौन सा फॉर्मूला, कौन सी कैलकुलेशन इसके अंदर हुई कि 720 में से 719 मार्क्स आ जाए। पॉसिबिलिटी ही नहीं है गाइस। 4 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, एक नंबर गलत होते ही आपका नेगेटिव मार्किंग में कटेगा, तो बताइए कैसे पॉसिबिलिटी होगी, पॉसिबल ही नहीं है। और ऐसा जो है NTA ने पॉसिबल कर दिया। तो ये किसके बेसिस पर हुआ? ऐसा एक बच्चा नहीं है, ऐसे पता नहीं कितने बच्चे हैं। अगर मैं आपको रिजल्ट दिखाने लगूँ, जैसे मान लिया जाए मैं एक बच्चे का और आपको ओपन करके दिखाती हूँ, इतने मार्क्स पर बोला जाता था कि 100% जो है श्योरिटी से गवर्नमेंट अच्छा कॉलेज ऑल इंडिया कोटा से मिल जाएगा, लेकिन गाइस अब तो स्टेट कोटा में भी इतने मार्क्स पर पॉसिबिलिटी बहुत ही कम लग रही है। तो एक बार दिखा देती हूँ मैं, एक और आपको दिखाती हूँ, देखिए ये गाइज मैंने एक बच्चे का और ओपन किया है, आप देख सकते हैं neet ug 2024 का स्कोर कार्ड है, ठीक है। ये मैंने ओपन किया है, इनने 720 में से कितने मार्क्स गेन किए, 625 मार्क्स गेन किए, काफ़ी अच्छे मार्क्स अगर देखा जाए तो। लेकिन ऑल इंडिया रैंक कहाँ पर आ गया इनका, तिरपन हज़ार छः सौ तिहत्तर, देख सकते हैं आप, तिरपन हज़ार। इसका मतलब इनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलना भी ऑल इंडिया कोटा से मुश्किल हो जाएगा, स्टेट कोटा में ये बेनिफिट उठा पाएंगे और वो भी तब उठा पाएंगे जब इनके स्टेट के अंदर इतनी नंबर ऑफ सीट होगी गवर्नमेंट कॉलेजेस के। तो आप देख पाएंगे कि कितना मुश्किल हो गया है। अदरवाइज 600 से अब गवर्नमेंट कॉलेज जो है इजीली मिल जाता था स्टूडेंट्स को, लेकिन अब पॉसिबिलिटी बहुत ही कम हो गई है। अब तो गाइज मैं ये बोलूँगी कि जिन स्टूडेंट्स के 720 आउट ऑफ 720 मार्क्स है उनको भी एम्स दिल्ली मिलना मुश्किल हो जाएगा जनरल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, क्योंकि इतने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स है, इतनी नंबर ऑफ सीटें नहीं होती। तो अब इससे ज़्यादा जो है मार्क्स स्टूडेंट्स क्या लेकर आए। अब NTA क्या क्लैरिफिकेशन दे रहा है, क्या अंदाज़ा इसके ऊपर लगाया जा रहा है रिजल्ट किस तरीके से गलत निकला है। तो गाइस रिजल्ट तो 100% आपका गलत निकला है, उसके पीछे रीज़न है, बोला जा रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक का यूज़ किया गया है रिजल्ट को डिक्लेयर करने में, neet ug का रिजल्ट बनाने में, इसलिए इतनी बड़ी गलती हुई है। एआई जो आज के टाइम में सबसे ट्रेंडिंग चल रहा है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके ये गलत रिजल्ट जो है पब्लिश कर दिया गया है NTA के थ्रू। अब NTA इसके ऊपर जवाब देने वाला है, ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जारी होने वाली है और NTA को जवाब देना ही देना पड़ेगा। गाइज आप लोगों को भी ट्रेंड चलाना है। neet ug 2024 के अंदर स्कैम हुआ है, घपला हुआ है, क्या ये पॉसिबिलिटी है जिन स्टूडेंट्स के 720 मार्क्स आए हैं, इवन मैं तो बोलूँगी जिन स्टूडेंट्स के 700 से अबव मार्क्स आए, एक बार वापस से री एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाए तो पता चले कि क्या इन बच्चों के अंदर दम है। मैं ये नहीं बोल रही कि neet ug ये मेहनत करने वाले बच्चे नहीं है, इनमें बहुत सारे मेहनत करने वाले बच्चे होंगे, लेकिन मेहनत करने वाले बच्चे लीक वालों बच्चों में मिल चुके हैं, जिससे उनकी मेहनत पर पानी फिर गया है। ठीक है गाइस, ये बड़ी मिस्टेक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया गया है। NTA का ऑफिशियल नोटिस जो है बहुत जल्द आपका जारी होने वाला है। जैसे ही इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको, अ, वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। और आपकी क्या राय है, क्या वापस एग्जाम कंडक्ट होना चाहिए, क्या एग्जाम के अंदर घपला हुआ है, क्या रिजल्ट के अंदर घपला हुआ है और NTA ने क्या गलती की है, आपका क्या रिस्पॉन्स है, आपकी क्या राय है, अपनी राय जरूर मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you.